राम रहीम की राजदार हनीप्रीत हनुमानगढ़ जंक्शन में अपने भाई के ससुराल में रुकी थी। हैरानी की बात है कि हनुमानगढ़ पुलिस को इसकी भनक तक नहीं लगी, जबकि हनीप्रीत की गिरफ्तारी को लेकर लुकआउट नोटिस जारी हो चुका था। बताया जा रहा है कि हरियाणा पुलिस ने इस संबंध में गुरुवार को पूर्व पार्षद मदन बाघला के घर पहुंचकर पूछताछ भी की, लेकिन बाघला परिवार के लोग इसको लेकर खुलकर नहीं बोल रहे हैं। हालांकि मदन बाघला ने हनीप्रीत के यहां रुकने की पुष्टि की है, खाना नहीं खाया और रात भर रोती ही रही। उनका कहना है कि 28 अगस्त की रात्रि को हनीप्रीत उनके घर पर रुकी थी और अगले दिन सुबह चली गई थी। मदन बाघला ने बताया कि हनीप्रीत यहां रुकी थी। रिश्तेदार होने के कारण खाना बनाया गया, लेकिन हनीप्रीत ने खाना नहीं खाया था। वह यहां पर रोती रही और घर से जाते समय भी रो रही थी। पंचकूला पुलिस ने डेरा मुखी की मां नसीब कौर, पत्नी हरजीत कौर, बेटे जसमीत व उसकी पत्नी को नोटिस जारी कर पंचकूला में पूछताछ के लिए बुलाया है।